Hello friends, Vardhan academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग विज्ञान का की जो नाइन्थ क्लास है उसको आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे और ये आपकी कक्षा सिक्स की जो बुक चल रही है वो आज की इसी वीडियो में हमारी समाप्त हो जाएगी। अब इसके बाद हम लोग सेवन्थ क्लास को पढ़ स्टार्ट कर देंगे शाम से, ठीक है। शाम को हम लोग सेवन्थ क्लास इसकी पढ़ेंगे, सेवन्थ क्लास का पहला पार्ट पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसमें हम लोग कौन कौन से चैप्टर पढ़ेंगे, एक है वायु, दूसरा है जल और तीसरा है कंप्यूटर। तीन ही चैप्टर बचे थे तो मैंने ये सोचा कि कंप्यूटर को अलग से नहीं करूँगा क्योंकि इस, इसमें जो कंप्यूटर का पोर्शन है उसमें काफ़ी कम चीज़ें हैं तो उनको भी मैंने रख लिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपके जो चैप्टर है उसमें देखिए एक है वायु और एक है जल, ठीक है, ये दोनों आपके हैं। हालांकि ये ओजोन परत और ये सब इसमें नहीं मिलेगा, ये शायद आपको सिक्स सेवन्थ और एट्थ की बुक में मिले, लेकिन वायु और जल से संबंधित कुछ ऐसी बारीक चीज़ें हैं जो आपको सेवन्थ और एट्थ में नहीं मिलेंगी, तो वो चीज़ें इसमें आप लोग ध्यान से पढ़ लीजिए और नोट करते चलिए, क्योंकि कोई भी अच्छे से तैयारी करे तो छोटी से छोटी चीज़ों को नहीं छोड़ना चाहिए। और जो कंप्यूटर है वो आपका जो आपका पचास नंबर का पेपर है उसमें ज़रूर पूछा जाएगा, तो कंप्यूटर की भी छोटी छोटी चीज़ें हैं उनको भी देख लेंगे, छोटा सा ही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो और देखते हैं क्या है इनमें वायु, जल और कंप्यूटर में। तो वायु में पहले देख लेते हैं, सिर्फ इंपॉर्टेंट चीज़ें, ठीक है। वायु के गुण क्या हैं, वायु रंगहीन होती है, गंधहीन होती है और स्वादहीन होती है। वायु पे क्वेश्चन ये आ सकता है कि वायु इनमें से इनमें से वायु के गुण कौन से हैं, रंगहीन होती है, गंधहीन होती है, स्वादहीन होती है या इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग या या मतलब तीनों होंगे तो तो लिखा होगा उपयुक्त सभी, तो उपयुक्त सभी हो जाएगा, या एक दे दिया जाएगा और ऑप्शन दे दिए जाएंगे तो उस तरीके से पूछा जाएगा। और वायु क्या स्थान भी घेरती है, ठीक है, नॉर्मल चीज़ें हैं, इनको देखते हैं। वायु में भार होता है, ठीक, वायु दाब भी डालती है, ठीक है, वायु दाब डाल डालती है, ये तो कंफर्म है, ठीक। आगे चले, आग कुछ और भी जाने, यहाँ पर देखिए लिखा है हमारे शरीर पर द्वारा आरोपित कुल दाब, हमारे शरीर पर वायु द्वारा आरोपित कुल दाब का मान लगभग बीस मीट्रिक टन, जो वायु द्वारा हमारे शरीर पे जो वायु द्वारा आरोपित कुल दाब होता है, दाब जो वायु द्वारा लगता है वो बीस मीट्रिक टन मतलब लगभग दस हजार हाथी, दस हाथियों के बराबर होता है, दस, दस हाथियों के बराबर होता है उसका भार, ठीक। यहाँ पे देखिए हम इस भार का अनुभव नहीं करते क्योंकि हमारे शरीर के अंदर भी वायु है, ठीक। इस वायु का दाब बाहर से लगने वाले वायु दाब को संतुलित करता है, इसलिए हमें पता नहीं चलता वायु अंदर भी है। अब देखिए वायु गैसों का मिश्रण है, प्रतिशतता के आधार पर वायु का संगठन निम्नलिखित है। नाइट्रोजन अठहत्तर आप लोगों को पता ही होगा, ऑक्सीजन इक्कीस, कार्बन डाइऑक्साइड जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत, कहीं धोखे से इन्होंने पूछ लिया कार्बन डाइऑक्साइड का तो जीरो दशमलव जीरो तीन होता है, और अन्य गैसें आपकी जीरो दशमलव नाइन सेवन, ठीक, अन्य गैसों को नहीं पूछेगा लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड पूछ सकता है क्योंकि नाइट्रोजन और ऑक्सीजन तो लगभग सबको रटी पड़ी है, ठीक है। जीरो दशमलव जीरो तीन इसको लिख लीजिए। <clears throat> कुछ और भी जाने, यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन देखिए अच्छा है, ये बन भी सकता है। पर्वतारोही और गोताखोर अपने साथ ऑक्सीजन के सिलेंडर ले जाते हैं क्योंकि पृथ्वी तल से ऊंचाई या गहराई में वायु का दाब कम होने के कारण वायु का घनत्व तो कम हो जाता है तथा इसमें ऑक्सीजन की मात्रा भी कम हो जाती है। इस कमी को पूरा करने के लिए ऑक्सीजन सिलेंडर की आवश्यकता होती है। आवश्यकता पड़ने पर अस्पतालों में रोगियों को कृत्रिम श्वसन के लिए ऑक्सीजन दी जाती है, ठीक है, तो इसलिए वो लोग ले जाते हैं।
क्योंकि वायु दाब कम हो जाता है, ठीक है, तो वायु का घनत्व कम हो जाता है, इसमें ऑक्सीजन की मात्रा भी जाती है, इसलिए ये लोग ऑक्सीजन का सिलेंडर ले जाते हैं। यहाँ पे देखिए, सभी हरे पौधे सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और जल का उपयोग करके मंड तथा ऑक्सीजन बनाते हैं। यह क्रिया प्रकाश संश्लेषण कहलाती है। इससे प्रकृति में कार्बन डाइऑक्साइड तथा ऑक्सीजन का संतुलन बना रहता है, ठीक है। नेक्स्ट है ओजोन परत। अब ओजोन परत के बारे में देखिए, ये परत कितनी ऊंची होती है ये भी इसमें लिखा होगा, ठीक है, ये भी जरूरी है। पृथ्वी सतह से 25 किलोमीटर ऊपर के वायुमंडल में ओजोन अधिक मात्रा में उपस्थित और है और एक आवरण बनाती है। ओजोन गैस सूर्य के प्रकाश में उपस्थित हानिकारक पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है और इस प्रकार से इन्हें पृथ्वी सतह पर आने से रोकती है। पराबैंगनी किरणें पृथ्वी के सभी जीवधारियों के लिए अत्यधिक हानिकारक होती हैं, ठीक है। अल्ट्रावायलेट जो किरणें होती हैं, ठीक है, रेज होती हैं, वो सभी जीवधारियों के लिए बहुत ही हानिकारक होती हैं, ठीक है। तो ओजोन गैस क्या होती, ओजोन गैस है वो उसको रोकती है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लिखा है, आजकल बढ़ते प्रदूषण के कारण ओजोन परत की मोटाई कम हो गई। ओजोन परत के इस क्षरण को प्रायः ओजोन होल या ओजोन छिद्र के नाम से जाना जाता है। ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ओजोन छिद्र के कारण पृथ्वी पर रहने वाले जीवों और पेड़ पौधों में जीवन के लिए संकट उत्पन्न हो गया है। ओजोन छिद्र का मुख्य कारण क्या है, देखिए एक बार मैं पहले भी वीडियो में पढ़ चुका हूँ, हम लोग पढ़ चुके हैं, रेफ्रिजरेटर तथा एयर कंडीशन से उत्पन्न होने वाली क्लोरोफ्लोरोकार्बन CFC gas, ठीक है। CFC वायुमंडल में जाकर ओजोन गैस को विघटित कर देती है। आज के युग में रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनर इत्यादि दिनों दिन बढ़ते जा रहे हैं, इसलिए CFC की मात्रा बहुत वायुमंडल में बढ़ रही है और ओजोन ओजोन गैस जो है वो कम होती जा रही है, ठीक है। इसको रोकना पड़ेगा, नहीं तो काफ़ी दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए जो गैस है उससे संबंधित हम लोगों ने देख ली, देख ही लिया, वायु से संबंधित जितनी भी इसमें सिक्स क्लास की बुक में था, सेवेंथ अर्थ में और अच्छे से होगा। अब यहाँ पे जल को देख लेते हैं। जल में देखिए, जल की उपयोगिता नॉर्मल चीज़ें हैं मानव शरीर में, ठीक, उद्योगों के लिए जल की होती है, विद्युत उत्पादन में भी होता है, दैनिक कार्यों में भी होता है, मनोरंजन के क्षेत्र में होता है, कृषि के सहायक, इसमें तो सिंचाई विचाई सब इसी से होती है, परिवहन में भी होता है, ठीक है। जल जीवधारियों का मूल घटक है, ठीक। तो इसमें लिखा है जैसे मनुष्य के शरीर में भार के अनुसार सत्तर प्रतिशत, हाथी के शरीर में अस्सी प्रतिशत तथा पेड़ पौधों में साठ प्रतिशत जल उपस्थित रहता है। तो सत्तर परसेंट भार के अनुसार आदमी के अंदर रहता है। अगर आप लोग साठ किलो के हैं तो सात छंग बयालीस, बयालीस मतलब बयालीस प्रतिशत आपका, बयालीस प्रतिशत जो होगा वो आपका आ, मतलब सत्तर परसेंट जितना भी आपका भार होगा उसके हिसाब से सत्तर परसेंट आपका पानी होगा। जल अनेक वनस्पतियों तथा जंतुओं के रहने का स्थान है, ठीक है, तो ये तो पता ही है नॉर्मल। जल द्वारा कीटाणुओं, बीजों एवं फलों का प्रकीर्णन होता है, ठीक है। तो नदियों के किनारे प्रकीर्णन नहीं होता, इधर से उधर बीज पहुंच जाता है बह के और दूसरी जगह से उसका प्रकीर्णन हो जाता है। इसके बारे में विस्तृत रूप में अन्य वीडियोस में पढ़ेंगे जो हमारी सेवेंथ अर्थ में है। जलीय जीव श्वसन के लिए ऑक्सीजन जल, जल के माध्यम से ही प्राप्त करते हैं। जलीय जीव श्वसन के लिए ऑक्सीजन जल के माध्यम से ही प्राप्त करते हैं, ठीक है।
वाष्पन एवं संघनन, ये क्रिया क्या होती है? द्रव जल का वाष्प रूप में परिवर्तित वाष्पन कहलाता है। जब हम लोग जैसे कोई चीज़ पानी उबालते हैं तो उसके ऊपर जैसे जब प्लेट रख देते हैं, ठीक है, और जब वो वाष्प, जब उस पर देखिए भाप उड़ती है, भाप को जब हम लोग जब प्लेट को हटाते हैं तो उस पर भाप होती है, भाप को जब ऐसे हटा के देखते हैं अलग तो वो पानी में बदल जाती है, तो उसी क्रिया को क्या कहते हैं? वाष्पन। द्रव जल का वाष्प रूप में परिवर्तन वाष्पन कहलाता है, और जल वाष्प का द्रव के रूप में परिवर्तित संघनन कहलाता है, ठीक है। ठीक, अब वाष्प जब सॉरी जल का वाष्प रूप में परिवर्तन, ठीक है, ये क्या होता है? वाष्प नहीं, सॉरी, जब जल होता है जब भाप जोड़ती है, ठीक है, जल होता है जब उबालते हैं तो भाप उड़ती है, उसको वाष्पन कहते हैं। और जो वाष्प होती है, वाष्प जब आपकी प्लेट पे वो लगी होती है जो पानी के रूप में परिवर्तित हो जाती है, उसको संघनन कहते हैं, ठीक है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे लिखा है ऐसे जल, ठीक है, मृदु जल कहा जाता है जो साफ सुथरे होते हैं। इसके सॉरी यहाँ पर थोड़ा सा मृदु जल और कठोर जल के बारे में नहीं, चलो आगे किसी में देख लेंगे। मृदु जल वो होते हैं जिसमें कोई हानिकारक पदार्थ नहीं पाए जाते हैं, ठीक है, तो वो मृदु जल कहते हैं, एकदम साफ पानी होता है जो, ठीक है। इसके विपरीत कुछ अन्य लवणों में लवणों के घुल जाने से जल कुछ कार्यों के लिए अनुपयुक्त हो जाता है, ऐसे जल को कठोर जल कहते हैं, ठीक है। एक तरीके से साफ जल होता है वो मृदु जल होता है, जो गंदा होता है वो कठोर जल होता है, ठीक। आगे देखें, कठोर जल जो होता है वो उद्योगों के लिए उपयोगी नहीं होता है। जल का शोधन किन किन तरीकों से कर सकते हैं? तलछटीकरण। तलछटीकरण जैसे नदी और जल पंप या कोई भी टंकी होती है उसमें क्या फिटकरी नीचे डाल दी जाती है। फिटकरी का यहाँ पे देखिए सूत्र भी लिखा है, ठीक है, फिटकरी डाल देते हैं तो नीचे वो जो गंदगी होती है वो नीचे बैठ जाती है, तो तलछटीकरण इस तरीके से किया जाता है। छानना, छानना तो पता ही है कैसे चीज़ों को छाना जाता है चल चलने के इधर। क्लोरो क्लोरी क्लोरीनीकरण जो होता है उसमें देखिए वो किया जाता है पानी को साफ करने के, घरों में जल को उबाल कर भी शुद्ध किया जा सकता है। चौथा ये आपका है। इसके बाद देखते हैं, ठीक है, पृथ्वी पर पाए जाने वाले जल का सत्तानवे प्रतिशत समुद्र में पाया जाता है, समस्त जल का केवल एक प्रतिशत जल ही पीने योग्य है, ठीक है, इसलिए क्या कहा जाता है कि पानी को बर्बाद ना करें, ठीक। अब देखिए कंप्यूटर में, कंप्यूटर में बहुत ईजी चीज़ें हैं, उसको थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए चार्ल्स बेबेज ने 1833 में स्वचालित कैलकुलेटर अर्थात कंप्यूटर की कल्पना दी थी। तो इसमें जो नोट करने वाली चीज़ है, चार्ल्स बेबेज तो आपको लोगों को पता ही होगा कि चार्ल्स बेबेज ने कंप्यूटर की खोज की, और कब की है? 1833 में, ठीक। अब देखिए चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। एनिएक प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है। एक क्वेश्चन ये है कि एनिएक प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर कौन सा है? चार पांच नाम दिए, तीन चार नाम दिए जाएंगे, उसमें से आपको एक सेलेक्ट करना होगा, तो आंसर आपको होगा एनिएक, ठीक। कंप्यूटर के प्रकार कौन कौन से होते हैं? एप्लीकेशन कंप्यूटर, ठीक है, इनका काम ये कंप्यूटर भौतिक राशियों के किसी सतत परिवर्तन गुण के मापन के आधार पर कार्य करते हैं, ठीक है। बस सिर्फ इनके प्रकार आप देख लीजिए, एप्लीकेशन के आधार पर कौन कौन से, एनालॉग, डिजिटल और हाइब्रिड, ठीक। Micro computer, mini computer, main frame computer, super computer, ये आपके सम गति के हिसाब से हो गया, आकार के हिसाब से, आकार सॉरी यहाँ पे लिखा नहीं है, इसकी हेडिंग जो थी वो थी आकार के हिसाब से। ऊपर वाले में था कंप्यूटर के प्रकार, एप्लीकेशन के आधार पे आपके एनालॉग कंप्यूटर, डिजिटल कंप्यूटर और हाइब्रिड कंप्यूटर थे, और आकार के आधार पे आपके थे माइक्रो कंप्यूटर, ठीक, बहुत छोटे से होते हैं, फिर होता मिनी कंप्यूटर, फिर होता है मेन फ्रेम कंप्यूटर, और सबसे अच्छा होता है सुपर कंप्यूटर। और जो भारत का जो पहला सुपर कंप्यूटर है वो है परम एक हज़ार, ठीक, ये क्वेश्चन बन सकता है, परम एक हज़ार। हार्डवेयर एवं सॉफ्टवेयर क्या होता है? हार्डवेयर जितना भी पार्ट दिखता है आपको, जितने भी पार्ट आपको कंप्यूटर के दिखते हैं, चाहे इनपुट, ठीक है, उसमें क्या है, इनपुट डिवाइस है, ठीक है, आउटपुट डिवाइस है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, कीबोर्ड, माउस, ये सारे क्या है, स्पीकर, मॉनिटर, ये क्या है सब आपके हार्डवेयर हैं। और जो, जो आपका सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर ऐसी चीज़ें हैं जो आपके प्रोग्राम है, जो आपको दिखते नहीं है, ठीक है, जैसे हम लोगों की आत्मा है वो आपकी सॉफ्टवेयर है, और जितने हाथ पैर मुंह ये सब क्या है आपका हार्डवेयर, ठीक, तो ये सब हो गया। अब यहाँ पे देखिए पर्सनल कंप्यूटर के भाग एवं कार्य, तो एक होता है डेस्कटॉप कंप्यूटर। ये पर्सनल कंप्यूटर तीन प्रकार में बांटा जाता है। डेस्कटॉप होता है, इसको हम लोग एक ऐसा कंप्यूटर होता है जो किसी मेज पर रखकर प्रयोग किया जाता है, ये डेस्कटॉप या पीसी के नाम से जाना जाता है। लैपटॉप कंप्यूटर, ये तो आपको पता है, अपनी गोद में रखकर कार्य किया जाता है, ये साइज में बहुत बड़े होते हैं। इस कंप्यूटर को व्यक्ति एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से ले जाते ले जा सकते हैं। पॉम टॉप क्या होता है, ये बहुत छोटा होता है, इनको हथेली में रखकर चलाया जाता है। ये देखिए पॉम टॉप है, ठीक है, ये है इस तरीके से, ठीक। मेमोरी क्या होती है, मेमोरी से संबंधित क्वेश्चन जरूर आता है। ये दो प्रकार की होती है, पहली होती है रैंडम एक्सेस मेमोरी रैम, ठीक है, रैम होती है, दूसरी होती है रीड ओनली मेमोरी, ठीक है, इसको ये स्थायी मेमोरी होती है, ठीक है। रीड ओनली मेमोरी जो रोम होती है वो आपकी स्थायी मेमोरी होती है, और जो रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है ये आपकी स्थायी नहीं होती है, ठीक है, सूचना विलुप्त हो जाती है इसमें, स्थायी नहीं होती है। रैम में आपकी स्थायी नहीं होती, रोम आपकी है वो स्थायी होती है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, एक मिनट, इसमें एक चीज़ और थी शायद, ठीक है, हाँ चलो ठीक है, इतना ही था, नहीं मिल रहा शायद, नहीं है इसमें, ठीक है। अभी इसमें ये जो छोटी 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 चीज़ें हैं देख लीजिए, चार बिट बराबर होता है एक निबल, आठ बिट बराबर एक बाइट, एक हज़ार चौबीस बाइट बराबर एक किलो बाइट के बी, ठीक है, एक हज़ार चौबीस किलो बाइट बराबर एक मेगा बाइट, एक हज़ार चौबीस मेगा बाइट बराबर एक गीगा बाइट मतलब जी बी, एक हज़ार चौबीस गीगा बाइट बराबर एक टेरा बाइट, ठीक है, तो ये होगा टी बी, ठीक। तो इस तरीके से हमारे ये तीनों चैप्टर जो हैं, जलवायु और कंप्यूटर, ये तीनों कंप्लीट हो गए हैं सिक्स क्लास में, और पूरी आपकी सिक्स क्लास की जो सिक्स क्लास आपका पूरा कंप्लीट हो गया है, ठीक है। जितने भी आपके जितने भी चैप्टर थे वो सारे आपके कंप्लीट हो गए सत्रह तक सिक्स क्लास में, एस सी आर टी की बुक में जितने भी थे। अब हम लोग शाम को पढ़ेंगे सेवन्थ क्लास का पहला पार्ट पढ़ेंगे, और उसमें, उसमें दो लेसन मैं उसमें कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। और जल्दी से जल्दी इसको कंप्लीट कराने की कोशिश कर रहा हूँ, और जैसा भी आपको लग रहा हो वैसा हमें बताते रहिए, जो भी आपके सुझाव हों वो भी आप लोग देते रहें। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।